नमस्कार दोस्तों, MPN Academy में आपका हार्दी कबनंदन है, प्रस्तुत है दैनिक समय सारनी, यानि ये ऐसा टाइम टेबल है, उन लोगों के लिए जो BPSC का एक्जाम देना चाह रहे हैं, 2021 में, लेकिन वरकिंग पोपेस्टनल हैं, यानि काम काजी वक्ती हैं, या हाउस हैं, ग्रीनी हैं, दोस्तों, एक बात समझ लिजिए, क्वालिटी स्टडी, यादि आप पांच घंटे प्रती दिन on an average दे देते हैं, तो BPSC का एक्जाम निकाला जा सकता है, लेकिन उससे कम समय नहीं चलेगा, कम से कम पांच घंटे का क्वालिटी स्टडी देना है पड़ किजिए, BPSC का एक्जाम निकल के रहेगा, यह मेरा दावा है, सबसे पहले हमेशा की तरह कैलेंडर को देखते हैं, कि 2021-22 में कब-कब कौन सा एक्जाम होने वाला है, 66 BPSC का मैंस सबसे पहले मार्च 2021 में होगा, उसके बाद 66 BPSC का इंटर्वी होगा अगस्त 2021 में, उससे एक मैने पहले 67 BPSC का नोटिफिकेसन आएगा जुलाय 2021 में, प्रेलिम्स का एक्जाम होगा 66 BPSC का अक्टूवर 2021 में, मैंस का एक्जाम होगा जनर्वडी 2022 में, इंटर्वी होगा माई 2022 में, तो यदि आप 67 BPSC, 66 BPSC के तहरी कर रहे हैं, तो प्रेलिम्स के लिए आपके प यानि प्रेलिम्स तो एक क्वालिफाइंग एक्जाम है, मैंस एक्जाम जादा एंपॉर्टेंट है, लेकिन प्रेलिम्स क्वालिफाइ करेंगे तभी आप मैंस का एक्जाम देंगे, तो शुरू के जो 6 महने होंगे, जनर्वडी से लेके जून तक, वो हम PT और मैंस की दोन उसके बाद मैंस फोकस्ट प्रेप्रेशन रहेगा, अक्टूवर में प्रेलिम्स जैसे ही समापत होता है, उसके बाद से शुरू हो करके, डिसंबर 2020 और जनर्वडी में जब तक एक्जाम हो, यानि उसमें भी आपको 3 महने का समय मिलेगा, आईए एक नजर देखते हैं, कि जिहार स्टेटिक पोर्षन से आपको 25 क्वेशन मिलेंगे, जिसमें हिस्ट्री विशा मिलें, साइन्स और एंवर्मेंट से 20, जोगरफी से 15, एकोनोमी से 10, पॉलिटी से 10 और मैथ रिजिनिंग के 10 प्रेशन, खुल मिलाके 150 प्रेशन आपको प्रेलिम्स में आते हैं, आई बहुत ही इंट्रेस्टिंग लगता है, लेकिन एक्जाम में तो 20 प्रस्न आएंगे न, तो इसमें आप 5 घंटे विकली से ज्यादा समय नहीं दे सकते हैं, तो जो विशाय जितना डिजर्ब करता है उतना ही दीजिए, अपने रूची के साब से नहीं, तो सब से ज्यादा स कोई भी मिस हुआ, तो आप क्वालिफाय नहीं कर पाएंगे प्रफीर्ज में, तो 9 घंटे का समय देंगे, आज़ गंटे का समय देंगे, हिस्ट्री में, साइंट्स में 5 घंटे का, जोगरफी में 5 घंटे का, एकनोमी में 3 घंटे का, quality में 3 घंटे का, और math reasoning में 2 घंटे का तो कुल मिला करके 35 गंटे, 7 दिन में 35 गंटे on an average, 5 गंटे प्रती दिन आपको quality रुप से study करनी है आईए सबसे पहले चर्चा करेंगे working professional यानि काम काजी व्यक्ति के daily time table पे तो दो परकार के व्यक्ति होते हैं, एक जिनने सुबह में उठके study करना अच्छा लगता है तो उनके लिए schedule ये है कि आप सुबह चार बजे जग जाईए और सारे चार से लेके सारे साथ तक यानि तीन गंटे का पहला schedule है, तीन गंटे आपको quality study करनी है 7.30 के बार आप अराम से fresh होईए, breakfast कीजी और office के लिए निकल जाईए 2nd setting, तो आभी खाए कि आप 5 बजे या 6 बजे तक वापस आएंगे, जब भी वापस आएं फ्रेश हो करके 2 गंटे के लिए आप study कर लीजे, उसके बाद खाना खाके आप rest कीजीए अब आते हैं type 2 person जो की night person होते हैं, जिने रात में study करना अच्छा लगता है वो सुबह में study नहीं कर पाएंगे, सुबह उठाएंगे, फ्रेश होंगे, ऑफिस चली जाएंगे तो नों के लिए first sitting स्टार्ट होगा, शाम को 7 बजे से लेके 10 बजे तक पहला sitting हमेशा जादा रहेगा 3 घंटे का, 10 बजा आप खाना फीना खाईए, थोरा सा enjoy कीजिए, घुमिए फिर ये और फिर रात में सारे 11 बजे बैठिए और देर बजे तक study कीजिए 2 घंटे का, इस प्रकार से 5 घंटे का आपका daily time table है इसे आप follow कीजिए, एक चीज ध्यान में रखिएगा, ये जो 3 घंटे का समय होता है, लगातार study नहीं करनी है 40 मिनट के बाद, 5 मिनट का break लीजिए, उसमें आप physical exercise कीजिए, थोरा टहल लीजिए जिससे कि oxygen आपके brain में जाए, और खाली पेट study नहीं करना है, आप थोरा बहुत breakfast कुछ खा के study कीजिए तो glucose और oxygen इन दो तत्तों की मुझूदगी रहेगी आपके brain में, तो आपका brain actively ज़्यादा काम करेगा इसमें से कोई भी एक चीज़ की कमी रही, तो brain उतना active रहेगा रहें, concentration आपका बन नहीं पाएगा और आपको जो भी आप study करेंगे, वो आपको याद नहीं रहेगा, तो ये चीज़ का ध्यान में रखना है आईए, अब चर्चा करते हैं, housewives, जो greeny है, तो इसे दो भाग में divide किया गया है एक rural housewives, यानि गौँ में रहती हैं, और एक शहरों में रहती हैं तो जो गौँ में रहती हैं, housewives हैं, सुवाईग बात है कि वो 5 या 6 बज़े तक जग जाएंगी, सुभ़े उनको समय नहीं मिलेगा तो सुभा का समय आप अराम से खाना पिना बनाईए, फैमिली के लिए समय दीजे घर को लेकिन जैसे ये सारे आट बसता है, आपका कम 8 बज़ तक finish वज़ेगा 8 बज़ बात आदा गंटा rest कीजे और सारे आट से लेके सारे 11 तक 3 गंटे का पहला आप setting बनाईए घर में फैमिली मेंबर्स को बोल दीजे, आप एक रूम में पैक हो करके अराम से आप study कीजे गाउ में, तो 8 बज़ तक आप खाना पिना बना करके सारे 8 से लेके सारे 10 दो गंटे study कीजे तो इस प्रकार से आपका 5 गंटे का schedule हो गया, जो शारों में राती है, स्वाइक बात है कि थोड़ा सा देर से जगती है लोग रात में भी देर से खाना खाते हैं, तो उनके लिए first setting होगा, आप 9 से लेके साड़े 9 बज़े तक सारे काम निप्टा दीजे, आदे गंटे आप फ्रेस हो लिजे और 10 से लेके 1, 3 गंटे का पहला आपका schedule है, जो कोई आपको study के लिए देना है second setting में आप रात में 9 o'clock तक सारे काम finish कर लिजे, आप खाना भी खा लिजे, आदा गंटा आप थोड़ा rest कीजे और 9.30 से लेके 11.30, दो गंटे तक आप study कीजे आईए शुरू के जो 6 मेने होते हैं, जिसमें हम लोग prelims और mans, दोनों की combined study करते हैं, उसका एक schedule देखते हैं time table देख लिए आप किस slot में कौन सा भी से study करना है, उसको हम लोग देखते हैं तो first setting में आपको history study करनी है, इंडिया और बिहार दोनों मिला करके, इसमें आपको समय देना है सवा गंटा, यानि 40-40 मिनट का दो schedule आप इसमें complete करेंगे, 40 मिनट का study करेंगे, 5 मिनट का break, फिर 40 मिनट का study करेंगे, history of companies हो गया उसी प्रकार से 40 मिनट का समय यहां भी लगाना है, current affairs, MPN Academy के जो PDF होते हैं, current affairs के, very very important, अभी थोड़ी दिर में चर्चा करूँगा मैं तो उससे आप current affairs का revise कीजिए, आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है, तो कम समय में ही ज़्यादा productive काम करना है उसके बाद एक magazine आपको study करनी है, 9 months plan में सारे विशय का कौन-कौन सा book होगा, वो सारी हमने discussion की हुए हो वीडियो आप देख सकते हैं उसके बाद 30 minutes का आपको man's का writing practice करना है, man's specific previous years question paper देख लिजिए, syllabus देख लिजिए और यहां जो आप study कर रही हैं, आपको 30 minutes का writing practice per day करना है उसके बाद एक newspaper परने की आपको सला दी जा रही है, यदि आप इसमें working professional हैं, तो आप office hours में कर लिजिए या traveling time में कर लिजिए, जब भी समय मिले, और house vibes हैं, तो कभी आप बीच में समय निकाल करके, आधे घंटे के लिए आप newspaper जरूर study कीजिए इसमें भी खास करके, editorial को आपको study करना है, और अगले दिन उसको यह जो writing practice है, उसमें आपकुछ points नोट करके, आप writing practice करेंगी उसके बार second sitting, आता है second sitting में, आपको Monday से लेके Wednesday टक, science और quality study करनी है, एक गंटे का, और Thursday से लेके Saturday टक, geography और economy और इसी में आपको समय निकाल करके, 30 minutes का जो समय बचता है, उसमें आप पूरे दिन भर जो आपने study किया हुआ है, थोरा उसको आप revise या review कर लिए अब आते हैं Sunday को क्या करना है, तो first sitting जो रहेगा तीन गंटे हैगा, उसमें आपको weekly revision करना है, जो भी आपने study किया हुआ है, एक बार आप सपता ही कुरूप से, तीन गंटे में पूरे सपता का एक बार revise कर लिए, आपने क्या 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 study किया हुआ है second sitting में आपको एक set लगाना है BPSC का, including math questions, math की practice यहां भी हो जाएगी 10 questions जो रहते हैं, वो 2 घंटे का, set 2 घंटे का exam होता ही है BPSC का वैसे भी, तो 2 घंटे का एक previous year set बनाना है, book की चर्चा 9 months plan में अलड़ी की गई है, Sunday की दिन आपको extra third sitting 30 minutes का देना है, वो किसलिए MPN Academy के YouTube channel पर आपको weekly current fat test series, यह आपको मिलेगा, इसे आप जरूर attempt कीजिए, यह very very important है, 66 BPSC में MPN Academy current fat से 36 प्रस्न आ चुके हैं, तो very very important, इसे बिल्कुल भी miss नहीं करना है, अब चर्चा करते हैं, 6 मेने तक आपने study कर लिया, जून तक अब जुलाई का मेना आया और notification आगया, तो notification आने के बाद सितंबर तक 3 मेने का जो study रहेगा, उसमें prelims specific हम लोग study करेंगे, तो इससे पहले की इस prelims specific schedule को देखें, आईए चर्चा करते हैं कि MPN Academy के current fat PDFs, जो की very very important है, यह आपको कैसे मिलेंगे, अब चर्चा करते हैं, जुलाई से लेके सितंबर 2021, यानि prelims specific तयारी कैसी होनी चाहिए, लेकिन उससे पहले कि हम लोग आगे बरहें, एक very very important सूचना है, दोस्तों हमारे चैनल पर 67 VPSC prelims exam के लिए पूरी तयारी कर ली गई है, current fat PDF आपक weekly current fat test series, जिसमें आपको 50 PDF मिलेंगे, monthly current fat short notes, 12 PDF मिलेंगे, बिहार current fat, जो monthly हता है, उसमें 14 PDF मिलेंगे, 12 मेने का, एक economic survey और दूसरा budget का, यहाँ पर जो 50 PDF है, इसमें भी 48 PDF मिलेंगे, आपको weekly current fat test series, हर एक मेने का 4 PDF आएगा, तो इस परकार से 12 मेने का 48 PDF, एक economic survey और एक budget का, इ जो थी मामली शुल्क रखी गई है दोस्तों, केवल 600 रुपिये, आपको साल बर का current fat का PDF मिल जाएगा, आपने हमारी पिछली performance देखी है, इस प्रकार से 36 प्रस्न, 66 वी प्रेलिम्स एक्जाम में आए गए है, इस बार आप चाहें तो वीडियो देख सकते हैं, वह प्रेस के questions आते हैं, तो ये आप best investment कर सकते हैं, 600 रुपिये का, एक annual subscription लेकर के, MPN Academy current fat PDF का, ये PDF आपको कैसे मिलेंगे दोस्तों, banking details देखी हैं दिया हुआ है, प्रियंका कुमारी के नम से, यहां पर आई नहीं है, द्यान में रखिएगा, IFC code भी दिया गया है, एकाउन नम API या Google पे से payment करना चाहें, तो एक नमबर है, 7366 005556, 7366 00556, ये नमबर है, आपको करना क्या है, आपको ये 600 रुपिये का payment करना है, उसके बाद उस payment के screenshot या transaction को, आप इस telegram नमबर पे भेज़ देंगे, 7366 005556, इस telegram पे भेज़ देंगे, आपको एक pad group, MPN Academy Premium में add कर दिया जाएगा, और वहीं पर आपको PDF मिलना शुरू हो जाएगा, दोस्तों, जुलाई में ही 67 VPSC का notification आएगा, तो जब notification आजाएगा, जब भी notification आती है, तो 100 days के बाद ही exam होता है, प्रेलिम्स का इस बार भी ऐसा ही हुआ था, पक्का 100 दिन के बाद exam हुआ था, जैसे ही 67 VPSC का notification आएगा, इस channel पर आपको एक new 100 days plan मिलेगा, जिसमें हम लोग चर्चा करेंगे, जुलाई से अक्टूबर, यानि 100 दिनों की strategy क्या रहेगी, उसकी हम लोग चर्चा करेंगे, तो उस video को जरूर देखिएगा, वो notification आने के बाद हम लोग कर जोइन कीजे, वहाँ पर आपको ये PDF मिलेगा, इस video का, आईए अब चर्चा करते हैं, जुलाई से सिदंबर 2021, प्रेलिम्स स्पेसिफिक क्या schedule होना चाहिए, बिल्कुल बांकी सारी चीज़ां वही रहेंगी, यहाँ पर history रहेगा ही, इंडिया और विहार का first sitting में, current affairs, MPN Academy के PDFs रहेगा ही, एक magazine रहेगी ही, लेकिन जो writing practice था, man specific, उसके जगह पर 30 minutes का आपको crown या lucent, किसी एक book को रखे, guide book, और उसको 30 minutes के लिए revise कीजे, हर एक विसाय को, जिससे होगा क्या जो 100 दिन में आपको, यह guide book है, कब से कम आप, एक बार तो जरूरी study कर लेंगी, संभा व उसी तरह से office hour में, या free time में, या traveling time में, आपको study करनी है, second sitting में बिल्कुल वाई system रहेगा, science and quality, Monday to Wednesday, और geography और economy, Thursday to Saturday, यह आपको देर गंटे में finish कर लेना है, आदे गंटे का समय, पूरे दिन का revision करने में जाएगा, अब आते हैं, Sunday को क्या करेंगे, तो बिल्कुल Sunday को same schedule ह है, first sitting में आपको weekly revision करना है, all subjects का, second sitting में sit एक जाड़ी रहेगा, VPSC का prelims का, third sitting में extra time निकाल करके, आपको MPN Academy के YouTube channel में weekly current fed test series को जरूर देखना है, भाग देना है, आईए, अब बचे हुए समय की चर्चा करते हैं, आपने prelims का exam दे दिया, चाहाए वो 66 में का exam दिया हुआ या सरसठवी का, तो MEMS के लिए आपको तीन महिने का ही समय मिलेगा, आपको परियास करनी चाहिए कि आप full time student बन जाईए, कोसिस कीजिए कि office से चुटी ले ले 100 दूनों के लिए, या housewives हैं तो घर में बोल दिजिए कि separate होके study करना चाहते हैं, घर का काम आप नहीं करेंगे 3 दिनों तक, बहुत minimize work को कर दिए, कई ऐसे जाब होते हैं, जिसे आप छोड़ नहीं सकते हैं, या घर के काम में और कोई help नहीं कर रहे हैं, मजबूरी आपको कि 5 घंटे इस study करनी हैं, तो आप ये time table follow कीजिए, फर्स सेटिंग में GS paper 1 और optional को देखिए, यानि 3 घंटे का स Sunday के दिन आपको क्या करना है, revise कर लेना है, पूरा जो आपने सब्ता में जो भी study की वह है, सभी को revise कर लेना है, second setting में क्या करना है आपको, 2 घंटे का जो समय होता है, उसमें एक set practice लगाना है, मेंस specific, previous question ले लीजिए आप, उसमें से आप set practice लगाईए, current affairs को छोड़ करके, क अपने सब्दों में लिखना है, तो कैसे करेंगे इसको, first Sunday को, आपको GS paper 1 का practice set बनाना है, second Sunday को GS paper 2 का, third Sunday को optional का बनाईए, और fourth Sunday को हिंदी का कीजिए, छोटा होगा, और साथ साथ में review कर लिजिए, whole month का, पूरे महने के दौरान आपकी तैयारी, किस level पे जा रही है, कुछ कमिया है, तो से दूर कीजिए, दोस्तों, यदि आप इस daily routine और schedule को follow कर लेते हैं, quality time दे देते हैं, तो आपको BPSC में सफलता से कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि ये जो time table था, ये जो schedule था, बिलकुल इस scientific तरीके से बनाया गया है, इसमें जीवन के सभी aspects का ध्यान रखा ग प्रको BPSC, जीवन के समाई है स्वाद के जीवन के से भीज है, क्या क्या मैं इस दोश म।र सेjal churches